नमस्कार और स्वागत है तमाम दोस्तों का एक बार फिर से SPORTS TALK पर। तो T20I WORLD CUP के लिए भारतीय टीम का चयन हो गया, परसों लाइव भी आए थे हमने, लगातार हम लोगों ने चर्चा भी की, लेकिन स्क्वाड आप सबने देख ही लिया होगा। एक बार फिर से मैं स्क्वाड दिखा देता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताने के लिए आया हूं कि भाई मेरी नज़र में क्या बेस्ट PLAYING XI हो सकती है, पॉसिबल PLAYING XI। हालांकि इस टीम को देख करके मैं ये नहीं है कि टीम बहुत ख़राब है, टीम अच्छी है, ठीक है, इसी तरीके के प्लेयर्स को आपको ज़रूरत भी थी, लेकिन एक आध ऐसे प्लेयर हैं जिनको कि इस स्क्वाड में होना चाहिए था। फॉर एग्जाम्पल रिंकू सिंह को बाहर कर देना मुझे समझ में नहीं आया, आज तक मैं समझ नहीं पाया हूं कि 90 के एवरेज से 176 के स्ट्राइक रेट से जिस बैट्समैन ने रन बनाए, और भाई इतनी तो क्रिकेट मैंने भी देखी है, इतनी क्रिकेट मैंने भी खेली है, जानता हूं कि रिंकू ने जो काम किया उसकी स्क्वाड में अचानक ही जगह नहीं बनी, ये ये मेरे समझ में तो नहीं आया। बाकी मुझे लग रहा है कि अर्शदीप सिंह से बेहतर टी नटराजन है किसी भी दिन। अर्शदीप सिंह कि कल भी आप लोगों ने प्रदर्शन देख लिया होगा चेन्नई के खिलाफ में, बाल बाल बचे हैं अर्शदीप सिंह, जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे थे, मेरे ख्याल से 14-15 की इकॉनमी से उन्होंने कल भी रन लुटाए हैं। टी नटराजन को टीम में होना चाहिए था। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अर्शदीप कोई खराब गेंदबाज है, पर टी नटराजन को इस टीम में जरूर होना चाहिए था। मात्र 3 की तेज गेंदबाज हैं हमारे पास में। अब कहने को कोई कह दे कि नहीं सर हमारे पास में हार्दिक पांड्या भी हैं या शिवम दुबे भी हैं, तो भाई ये तेज गेंदबाज नहीं है, और हार्दिक पांड्या तो खुद ही इस समय संघर्ष कर रहे हैं, स्ट्रगल करते हुए नजर आ रहे हैं। शिवम दुबे को बहुत मुश्किल से गेंदबाजी मिलती है, कल एक विकेट जरूर लिया, लेकिन मुझे शिवम दुबे की गेंदबाजी पर बहुत ज्यादा भरोसा नहीं है। और वो वैसे भी वर्ल्ड कप जैसे बड़े इवेंट में बड़ी टीमों के खिलाफ में अगर इंपॉर्टेंट ओवर्स अगर आप सोच रहे हैं कि शिवम दुबे निकाल देंगे तो इसको लेकर के डाउट ही है। खैर ये तमाम चीजों पर चर्चा करते रहेंगे, लेकिन पहले मैं एक बार स्क्वाड दिखा देता हूं, उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि क्या भारत की बेस्ट पॉसिबल PLAYING XI हो सकती है। ये स्क्वाड आपने देख लिया होगा, ROHIT SHARMA हैं, यशस्वी जायसवाल हैं, VIRAT KOHLI हैं, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ PANT, SANJU SAMSON और हार्दिक पांड्या, इसके अलावा शिवम दुबे और रविंद्र जाडेजा, अक्षर पटेल को टीम में शामिल किया गया, कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल, इसके अलावा अर्शदीप सिंह, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। ये आपकी कुल मिलाकर के 15 की स्क्वाड है। 4 इन्होंने रिजर्व रखे हैं, शुभमन गिल, इसके अलावा रिंकू सिंह, खलील अहमद और आवेश खान को इन्होंने रिजर्व में रखा। तो ठीक है, फेयर इनफ, टीम लगभग ठीक ही है, इसमें बस रिंकू को होना चाहिए था, टी नटराजन भी हो जाते तो ज्यादा बेहतर होता, और अक्षर पटेल भी हैं, कुलदीप यादव भी हैं और रविंद्र जाडेजा भी हैं। तो ये समझ में नहीं आया कि 3 लेफ्ट आर्म स्पिनर क्या हैं। खैर अब तो टीम चुन ली गई है और अब इस टीम को हम बैक करेंगे क्योंकि अपनी ही टीम है। उम्मीद करेंगे कि ROHIT SHARMA की कप्तानी में टीम जीते। लेकिन क्या पॉसिबल बेस्ट कॉम्बिनेशन हो सकती है PLAYING XI? पाकिस्तान के खिलाफ हमारा मैच है 9 जून को, और उस दिन कम से कम हम मैच जीतें तो किस PLAYING XI के साथ हमारी टीम आएगी, सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं। देखिए इस टीम में भाई मेरे नजर में 5 प्रॉपर बल्लेबाज हैं, ROHIT SHARMA, यशस्वी जायसवाल, VIRAT KOHLI, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे। कई सारे लोगों के लिए शिवम दुबे ऑलराउंडर है, लेकिन मेरे लिए प्रॉपर बल्लेबाज हैं। शिवम दुबे मैं ऑलराउंडर की सूची में नहीं रखना चाहता हूं, because गेंदबाज मुझे नहीं लगता कि वो अभी आ, अभी अभी भारतीय टीम के लिए इंटरनेशनल लेवल पर आ, मतलब वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड या साउथ अफ्रीका या इंग्लैंड के खिलाफ में अभी दो ओवर डालने की भी उनमें कैपेबिलिटी है, जितना मैंने उनको देखा है। मुझे नहीं लगता कि अभी वो बड़े मैचेस में, बड़े टूर्नामेंट्स में, बड़ी टीमों के खिलाफ में बारह गेंद करने वाले अभी गेंदबाज नहीं हैं शिवम दुबे, तो इसीलिए मैं उनको बल्लेबाज की सूची में रखता हूं। दो wicket keeper Sanju Samson, Rishabh Pant, fair enough. तीन ऑलराउंडर हैं हार्दिक पांड्या, रविंद्र जाडेजा, अक्षर पटेल। दो स्पिनर आपने खिलाए कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल के तौर पर, और तीन तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह, सिराज, अर्शदीप सिंह। इस तरीके से आपने पंद्रह अपनी बनाई है। अब इसमें से भाई क्या बेस्ट आपकी PLAYING XI हो सकती है? दो मैंने PLAYING XI बनाने की कोशिश की है। पहले PLAYING XI में मैंने ROHIT SHARMA और जायसवाल से ओपन कराया है। जायसवाल को मैंने मौका दिया है, let's hope कि उनके बल्ले से रन आ जाए और इंटरनेशनल लेवल पर बड़े मैचेस में बड़ी टीमों के खिलाफ में रन कर दें तो बेहतर होगा। साउथ अफ्रीका में यशस्वी जायसवाल कंप्लीटली फेल हो गए थे, आ, मतलब आपने देखा होगा बल्ला चला नहीं था यशस्वी जायसवाल का, लेकिन कम से कम वर्ल्ड कप जैसे बड़े इवेंट में अगर उनके बल्ले से रन आ जाए TEAM INDIA के लिए टॉप ऑर्डर में, तो ROHIT SHARMA के लिए भी अच्छी बात होगी और कम से कम जायसवाल के लिए तो अच्छी बात होगी, और हम जैसे फैंस के लिए तो इससे अच्छी बात क्या ही हो सकती है। तो चलो पहले मैंने जो अपनी स्क्वाड बनाई है, फर्स्ट PLAYING XI में मैंने ROHIT SHARMA और यशस्वी जायसवाल से ओपन कराया है। तीन नंबर पर मैंने VIRAT KOHLI को रखा है, चार नंबर पर सूर्य कुमार यादव, पांच नंबर पर मैंने ऋषभ PANT को रखा है। उसके पीछे रीजन है, अगर मैं तीन या चार नंबर पर खिलाने के बारे में सोचता तो मैं डेफिनेटली लेकर के आता SANJU SAMSON को ऊपर, लेकिन चूंकि पांच नंबर पर यहां पर स्लॉट बचता है तो मैं ऋषभ PANT को लेकर के आना चाहता हूं और एक बाएं हाथ के बल्लेबाज भी आपके पास में आ जाएंगे। तो ROHIT SHARMA, यशस्वी जायसवाल, VIRAT KOHLI, सूर्य कुमार यादव और फिर ऋषभ PANT को मैंने पांच नंबर पर खिलाया है। इसके अलावा फिर मैंने छह नंबर पर हार्दिक पांड्या, सात नंबर पर मैंने रविंद्र जाडेजा और अक्षर पटेल में से किसी एक को खिला लीजिए, टीम मैनेजमेंट जाडेजा को खिलाएगी। आठ नंबर पर कुलदीप यादव आ, को आप खिलाओगे क्योंकि लेफ्ट आर्म अनऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं, विकेट टेकर गेंदबाज हैं और ये दोनों तरीके के बल्लेबाजों को परेशान करते हैं, लेफ्ट हैंडर राइट हैंडर। तो मेरे ख्याल से आठ नंबर पर कुलदीप यादव। नौ नंबर पर आप चाहते हो तो युजवेंद्र चहल को खिला सकते हो, वो डिपेंड करेगा पिच के कंडीशन पर। अगर पिच कह रही है कि नहीं तेज गेंदबाज आपको खिलाना है तो आप तीन तेज गेंदबाज के साथ में आ जा सकते हो। मतलब फिर नौ नंबर पर आप सिराज को खिला लीजिए, दस पर बुमराह, ग्यारह पर अर्शदीप सिंह, यही तीन तेज गेंदबाज हैं। लेकिन अगर पिच कंडीशन ऐसे है जहां पर कि आपको एक एक्स्ट्रा स्पिनर को खिलाना है तो ऑब्वियस सी बात है फिर आप चाहें तो अर्शदीप या सिराज में से किसी एक को खिलाएंगे, बुमराह होंगे और ऐसे में फिर युजवेंद्र चहल को खेलने का मौका मिल जाएगा। लेकिन वो कंडीशन के हिसाब से देखा जाएगा। कंडीशन अगर फेवरेबल हो गए स्पिनर के लिए तो मुझे लगता है कि कुलदीप युजवेंद्र चहल दोनों खेलेंगे, साथ में रविंद्र जाडेजा भी होंगे और फिर दो तेज गेंदबाज में जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह होंगे। यानी कि ये आपकी PLAYING XI होगी। ROHIT SHARMA, जायसवाल, VIRAT KOHLI, सूर्या, इसके अलावा ऋषभ PANT, हार्दिक पांड्या, जडेजा, कुलदीप यादव, अगर स्पिन फ्रेंडली विकेट है तो यजुवेंद्र चहल अगर तेज गेंदबाजों को मदद करेगी तो सिराज को खिला लीजिए और बुमराह, अर्शदीप सिंह, ये आपकी पहली PLAYING XI हुई। हालांकि एक और PLAYING XI मुझे लगता है कि जो भारतीय टीम बना सकती है और उसकी संभावना भी मुझे नजर आ रही है। और इसमें आप अगर शिवम दुबे को खिलाना चाहते हैं, मिडिल ऑर्डर को और मजबूत करना चाहते हैं, तो आपके पास में ऑप्शन है। ऐसे में क्या होगा, ऐसे में आपको यशस्वी जायसवाल को ड्रॉप करना पड़ेगा ओपन से। और यशस्वी जायसवाल के खिलाफ नहीं, बल्कि मैं एक, एक सिनेरियो बता रहा हूं। अगर ROHIT SHARMA और VIRAT KOHLI ओपन करते हैं T20 फॉर्मेट में, इसको जरा ध्यान से सुनिएगा। अगर ROHIT SHARMA और VIRAT KOHLI ओपन करते हैं T20 फॉर्मेट में, तो 3 नंबर पर फिर सूर्य कुमार यादव को खेलने का मौका मिल जाएगा। 4 नंबर पर फिर आप अगर चाहते हैं तो खिला सकते हो SANJU SAMSON को, या अगर 4 नंबर पर अगर खिलाना है आपको शिवम दुबे को तो 4 नंबर पर शिवम दुबे को खिलाइए। फिर 5 नंबर पर आप ऋषभ PANT को खिला सकते हो या SANJU SAMSON को खिला सकते हो। लेकिन अगर 5 नंबर का स्लॉट होगा तो I would prefer Rishabh Pant, मैं ऋषभ PANT को प्रेफर करूंगा। लेकिन अगर ऋषभ का बल्ला नहीं चलेगा, जिस तरीके का उनका T20 का आ, मतलब आ, आ, उन्होंने परफॉर्मेंस किया, 22 का एवरेज है, तो फिर SANJU SAMSON आपके पास में बढ़िया विकल्प है। लेकिन मेरा मानना है कि SANJU को खिलाना है तो ऊपर खिलाइए, मैक्सिमम 4 नंबर तक। तो इस दूसरे जो मैंने PLAYING XI बनाई है, और ये मेरे को ज्यादा अच्छी PLAYING XI नजर आ रही है। ROHIT SHARMA, इसके अलावा मैं खिलाना चाहता हूं VIRAT KOHLI को, ओपन करना चाहता हूं VIRAT KOHLI ROHIT SHARMA से। 3 नंबर पर सूर्य कुमार यादव, 4 नंबर पर मैं खिलाना चाहता हूं आपके शिवम दुबे को, 5 नंबर पर खिलाना चाहता हूं ऋषभ PANT, 6 नंबर पर हार्दिक पांड्या, 7 नंबर पर जडेजा या अक्षर पटेल में से किसी को खिला लीजिए, 8 नंबर पर कुलदीप यादव, 9 नंबर पर फिर वही यजुवेंद्र चहल या सिराज में से किसी को भी खिला लीजिए, वो कंडीशन के हिसाब से। अगर तेज गेंदबाजों को मदद कर रही है कंडीशन तो आप लेकर के आ सकते हैं फिर यजुवेंद्र चहल के खिलाफ में सिराज को, अगर तेज गेंदबाज को मदद कर रही है विकेट। अगर स्पिनर फ्रेंडली विकेट है तो आप यजुवेंद्र चहल को लेकर आ जाइए। और फिर बाकी जो दो आपके पास में तेज गेंदबाज हैं उसमें आप जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह को लेकर के आ सकते हैं। या ये भी आप कर सकते हैं कि मान लीजिए कि आपने 3 स्पिनर को खिलाया, जाडेजा खेल गए, कुलदीप यादव खेल गए, यजुवेंद्र चहल खेल गए, तो ऐसे में फिर आप चाहें तो अर्शदीप सिंह को ड्रॉप करके बुमराह और सिराज भी आप खिला सकते हैं, क्योंकि 3 ही आपके पास में तेज गेंदबाज हैं। उसमें से अगर 2 पिक करना है तो आप पिक एंड चूज कर सकते हैं किसको लेकर के आएंगे। अर्शदीप सिंह को लेकर के थोड़ा सा मेरे मन में डाउट है, क्योंकि उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की थी 2022 में, लेकिन फिर दिक्कत यह है कि भाई एक तो नो बॉल बहुत डालते हैं, ऊपर से क्या है कि बहुत ज्यादा उनका इकोनॉमी रेट बहुत हायर एंड पर है भाई, तो उसे इंप्रूव करने की जरूरत है। पता नहीं, मेरी दिल की तमन्ना थी कि मैं टी नटराजन को स्क्वाड में देखना चाहता था, और इसका मतलब यह नहीं है कि मैं अर्शदीप सिंह को बाहर करके टी नटराजन को देखना चाह रहा था। मैं चाह रहा था कि कम से कम 4 तेज गेंदबाज हमारे पास में होने चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि तेज गेंदबाजी के मामले में ना हम मिसिंग हैं। अच्छा, कई सारे मैं एक्स क्रिकेटर को सुन रहा हूं, जैसे कि गौतम, इनको मैंने सुना, अच्छा मोहम्मद कैफ का भी मैं एक वीडियो देख रहा था, रिसेंटली आया था मेरे पेज पर, उनमें Instagram पर उन्होंने वीडियो बनाया था, उसमें वो कह रहे हैं कि हमें आठ नंबर तक बल्लेबाज खिलाना चाहिए। देखिए, आठ नंबर तक बल्लेबाज खिलाएंगे, शिवम दुबे खिलाएंगे, जाडेजा को टीम से बाहर करके उन्होंने आठ नंबर पर मतलब पूरे बैटिंग ऑर्डर को उन्होंने सेट किया। और ये वो कह रहे हैं कि पांचवें गेंदबाज के तौर पर हमारे पास में जो है वो गेंदबाजी कर लेंगे हार्दिक पांड्या और शिवम दुबे। मैं एक चीज कह सकता हूं, with due respect to Mohammad Kaif, मैं एक चीज कहना चाहूंगा भाई, इंटरनेशनल लेवल पर शिवम दुबे और हार्दिक पांड्या, पहले तो मैं अभी हार्दिक पांड्या को लेकर के ही डर रहा हूं कि इंटरनेशनल लेवल पर, इसीलिए मैंने अपनी टीम में पांच गेंदबाज प्रॉपर खिलाता हूं। जाडेजा, कुलदीप यादव, चहल या सिराज में से कोई खेले तो वो भी आपके प्रॉपर गेंदबाज हो गए, बुमराह और अर्शदीप सिंह, पांच गेंदबाज तो आपको प्रॉपर चाहिए, छठा आपके पास में हार्दिक पांड्या होने चाहिए। अगर किसी को यह लग रहा है कि चार प्रॉपर गेंदबाज के साथ में और दो ऑलराउंडर, तो ऑलराउंडर भी ऑलराउंडर जैसे होने चाहिए, फ्लिंटॉफ और जैक कैलिस की तरह होने चाहिए। ऐसे नहीं होने चाहिए ऑलराउंडर की भाई तू भी दो ओवर डाल ले, तू भी दो ओवर डाल ले। शिवम दुबे अभी दो ओवर डालेंगे तो बस, जैसे लोग कहते हैं ना कि दो ओवर ही तो डालना है, दो ही ओवर में मैच खत्म हो जाएगा भैया, दो ही ओवर में मैच इधर से उधर चला जाएगा। और आजकल के मॉडर्न बल्लेबाज इतने स्मार्ट हो गए हैं कि अगर मान लीजिए कि आपके शुरुआती ओवर में आपने दो तीन विकेट निकाल भी लिए और जैसे ही उन्होंने देखा कि शिवम दुबे गेंदबाजी करने के लिए आए हैं, मुझे लगता है कि वो आकर के अटैक करेंगे। उसी दो ओवर में अगर 20, 35, 40 रन ठोक दिए तो पूरा मोमेंटम जो है ना मैच का शिफ्ट हो जाता है। इसीलिए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर एक बार आपने पकड़ बना ली तो उसको ढीला करने की जरूरत नहीं है। अगर ढीले छोड़ेंगे तो फिर मैच आपके हाथ से निकल जाएगा। इसीलिए मेरा मानना है कि पांच प्रॉपर गेंदबाज, छठे गेंदबाज के तौर पर आपके पास में हार्दिक पांड्या और शिवम दुबे को अगर आप रखते हैं तो वो आपके पास में विकल्प हो जाएंगे सातवें के तौर पर। जो मैंने दूसरी PLAYING XI बनाई है, ROHIT SHARMA, VIRAT KOHLI, सूर्य कुमार यादव, शिवम दुबे, ऋषभ PANT, हार्दिक पांड्या, जाडेजा, कुलदीप यादव, चहल, बुमराह, अर्शदीप सिंह। ऐसे में आपके पास में कुल मिलाकर के पांच प्रॉपर गेंदबाज, छठे हार्दिक पांड्या, सातवें शिवम दुबे आपको आ, मिल जाते हैं। बल्लेबाजी में भी आपके पास में ROHIT-VIRAT, सूर्या, दुबे, PANT, हार्दिक, जाडेजा अक्षर में से तो सात आपके पास में प्रॉपर बल्लेबाज भी हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल से ये ज्यादा अच्छा ऑप्शन होगा, लेकिन उसमें फिर यशस्वी जायसवाल की टीम में जगह नहीं बनेगी। और अगर यशस्वी जायसवाल की टीम में जगह बनती है तो फिर शिवम दुबे की टीम में जगह बनती हुई नहीं नजर आएगी। बाकी टीम मैनेजमेंट को निर्णय लेना है कि ऋषभ PANT और SANJU SAMSON में से किसे खिलाएंगे। अगर आपको टॉप ऑर्डर में खिलाना है, तीन या चार नंबर तक खिलाना है, SANJU SAMSON को लेकर के आ सकते हैं। लेकिन अगर चार नंबर से नीचे खिलाना है तो मेरा मानना है कि फिर ऋषभ PANT को लेकर के आना चाहिए, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं। बाकी आप लोगों का क्या कहना है, आपने अपनी टीम किस तरीके से बनाई है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया गाइस तो फटाफट कर लीजिए। लगातार बने रहें SPORTS TALK के साथ में और हर इंफॉर्मेशन आपको इस चैनल पर लगातार देखने को मिलेगी।